नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोष्णी शर्मा और आप देख रहे हैं खबर समय जगत आईए नजर डालते हैं आज की मुख्य समाचार उपर खंडवा लोकसवा शेतर के माधानता विदानसवा शेतर जोतिलिंग उमकारिश मर में पहली बाद सांसत ग्यानिश्वा पाटिल ने नर्मदा इसनान और उमकारिश्वा जोतिलिंग की दर्शन कर पूर्णे लाव लिया ततपश्याद रगुवंशी समाज धर्मशाला में मस्याओं का समाधान करने शिविर लगाया गया जिसमें माधानता विदानसवा शेतर के सभी विभागों के अधिकारी करमचारी मौजूद रहे शिविर में प्रापत आविदनों को गंभीरता से लेकर निराकरण के निर्देश भी दिये इस अफसपा माधानता विदायक नारायन पटेल नरेंदर सिंग तोमर भाजपा जिलाद्यक्ष सेवादास पटेल नगर परिशत अध्यक्ष अंतर सिंग बारे स्टीम चंदर सिंग सोलंकी स्टी योपी राकेश पेंद्रो आधी भी उपस्तित रहे विचार किया था उसकी शुरुआत की आज अस्तान है और समाधान कि एक साथ दोगों को सुनने का समस्या का समाधन करने का उसर अमाउसय के रोज और नरमदा मैया के किनारे और उंपर भगवान के पावत धर्थी पर यह दिन लोगों की समस्या को सुना जाएगा तो निच्चित रुख से भगवानी समस्या का समाधन करेगा और आज बहुत सारी समस्या आई है, कुछ थोड़ी बहुत समस्या को यही तत्काल समादान हुआ भी है, कुछ जो समस्या आए उस समस्या को अलग-अलग विभागों से और अलग-अलग क्योंकि खरगों जीला अलग है, खलवा जीला अलग है, तो अलग-अलग जीले की गर बंचा है तो लगबग लगबग बहुत सारे विभागों बंजीकर आये थे और समस्या का समाधान में करने का प्रयास किया है। इस प्रकार के आयोजन और लोकसवा के कितने विदानसवा चेतरों में होते रहेंगे। देखे मैंने प्रयास किया है कि महा की अमावस को जब भी शेतर में रहूँगा तो अमकारेश्वर में ही समस्या का समाधान करने का प्रयास करूँगा। शेतर की जनता को आप क्या संदेश देना चाहेंगे। शेत्र की जनता को केलेंडर के हिसाथ से नमिन वर्ष की बहुत-बहुत शुपकाम ने देता हू, और जनता से ये अपील भी करता हू, कि कोरोमा की महामारी भीमारी के दो चरण हमें ने देख चुके हैं। और तीसरा चारत जो है तीसरी लहर है वो तीसरी लहर बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है तो इसले जनता से निवेदन करूँगा कि जैसा आपने शासन प्रशासन का साथ दिया और आपके साथ देने के कारण ही कोरोना जैसी महामारी कंट्रोन में हुई थी और जरूरी हो तो ही बाहर निकले जरूरी ना हो तो भीड़ से जाने से बचे देता हूँ कि मोदी जी ने लगबग 140 करोड निशुल वेक्सिन लगाने का काम किया और कोई गरीब भुका न सोय उसके लिए निशुल अनाज देने का भी काम हमारे मोदी जी और हमारे लोक्तिरी मुक्योंति शुरासिंग चवान जी काम कर रहा है और भारतियंता पार्टी का संगटन चाहे हमारे राष्टी अद्यक्स मट्डा जी हो चाहे हमारे प्रदेश के अद्यक्स मालनी वीडी शर्मा जी हो सबने सेवा ही संकल्प कारे को कारे करताओं को भी लगाया शासन प्रशासन कारे करता संगटन सब मिलकर इस कोरोना की करता है वह कार्यक्रत करने के पहले के पार्टि गुमित्वार रहते बनने के बाद पूरी जनता के रहते हैं उनका उद्धेश से द्रमादा चट पर जितने पहारे कार्यक्रता बंदू आए प्रतमर आज नए वर्षय को प्लक्ष में माननी संस्थ मोधई को जो भी समस्य है उनका तर्कली पुट्राकण का प्रियास क्या है कुछ समस्य ऐसी है जुनका निराकार्ण रेकार्ण देख के करना पड़ता है इसलिए पुड़ा सा समय होगा आगे भी इस्तरकार के सीवी रोगने के समस्य आप निराकार्ण हो बढ़वा बलाक और पुनासा बलाक के कितने अधिकारी कर्मचारी यहां आये थे लवंक हमारे बलाक इस्तर के अधिकारी कुनासा के वो जरूर आये थे और उनको जैसे सुचना प्राण पुना होगा आज काफी आवेदन भी आ है और उनका जल्द निराकरण होगा। पुरा प्रिशासन लगा हुआ था और जन्प्रती में दी भी लगे हुए थे और इसका अच्छा रिस्वांस मिलेगा और आने जो अभी प्रत्म भारत का आगमन हुआ है बाकी आने वाला जो और भी जो प्रती महा जो रखा गया है कारी करम में बिलकुल उसका रिस्वांस खनवा से खबर समय जगत के लिए ब्यूरो चीफ दीपक चावरे की रिपोर्ट